गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम पढ़ेंगे अपने नए वीडियो में objectives of the business and objectives of the business और मैनेजमेंट ठीक है? तो हर प्रत्येक ऑर्गेनाइजेशन में तीन ऑब्जेक्टिव रहते हैं। कभी भी पेपर में आए कितने ऑब्जेक्टिव रहते हैं तो तीन ऑब्जेक्टिव रहते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपका ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव रहता है सेकंड सोशल ऑब्जेक्टिव रहता है थर्ड क्या है? पर्सनल ऑब्जेक्टिव होता है। ठीक है? कितने ऑब्जेक्टिव रहते हैं? तीन ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव सोशल ऑब्जेक्टिव और पर्सनल ऑब्जेक्टिव तो सबसे पहले हम ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है? ऑब्जेक्टिव और गोल्स के बारे में तो हमने पढ़ चुके ना। उसका मतलब क्या रहता है? ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या रहता है? जो भी ऑर्गेनाइजेशन अचीव करना चाहती है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्टिव्स या गोल्स कहते हैं, ठीक है। तो फ़र्स्ट आपका ऑब्जेक्टिव है जिसके बारे में पढ़ेंगे, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। ज़्यादातर ये माना गया है कि प्रत्येक ऑर्गेनाइजेशन का उद्देश्य क्या रहता है, मुख्य उद्देश्य क्या रहता है? प्रॉफिट कमाना। पर ये सही नहीं है। प्रॉफिट कमाना तो है उसका ऑब्जेक्टिव, पर उसके साथ साथ जो मैनेजर है वो कोशिश करता है कि जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो कम से कम लागत में हो, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम से कम हो और ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन की प्रॉस्पेरिटी हो, उन्नति हो। समझ में आ गया? ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव सिर्फ मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं है, उसके साथ साथ उसका उद्देश्य ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव में और ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस करना और मैक्सिमम प्रॉस्पेरिटी ऑर्गेनाइजेशन का भी इंक्लूड होता है। ठीक है, अब ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव्स में हम कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे, सर्वाइवल, प्रॉफिट और ग्रोथ। इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। कभी भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर फॉर्म हो रही है तो सबसे पहले वो ये चाहेगी कम से कम सर्वाइवल, यानी बने तो रहे, अस्तित्व में तो रहे, कम से कम इतना कमाए कि वो जो लागत लगा रहा है वो तो वसूल हो जाए। ठीक है, फिर उसके बाद वो इसको हम देखते हैं, survival to earn enough revenue, मतलब इतना पैसा कमाए कि कम से कम क्या करें, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, इतना कमाए कि इतनी इनकम जनरेट करे कि जो लागत लगाई थी वो तो वसूल हो जाए, तभी वो सर्वाइव कर सकता है, नहीं तो लंबे समय तक, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा बिजनेस। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, प्रॉफिट टू अर्न और provide fair returns to the investor and share holder. ठीक है, जो भी इन्वेस्टर, जिनने भी शेयर होल्डर ने पैसा लगाया है हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट करते हैं हमसे, तो उन्हें हम क्या कर सकें, क्या क्या उम्मीद करते हैं कि जो भी इन्वेस्टर ने लगाया है तो उनको सही सही रिटर्न दें। ठीक है, और थर्ड पॉइंट क्या है, हम क्या आ, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अगर उसकी प्रोग्रेस को, ठीक है, उसके डेवलपमेंट को मेज़र किससे किया जाता है? ग्रोथ से। और ग्रोथ जो है वो कैसे मेज़र किया जाता है? अगर आपकी सेल बढ़ रही है, आपकी नंबर ऑफ ब्रांचेस बढ़ रही है, एम्प्लॉयज़ बहुत और ऑर्गेनाइजेशन बढ़ते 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 जा रहे हैं, ठीक है, इंक्रीमेंट हो रहा है एम्प्लॉयज़ का, तो ये सब क्या शो करता है कि ग्रोथ, ठीक है। तो समझ में आ गया फर्स्ट आपको ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये नहीं रहता है कि मैक्सिमम प्रॉफिट, इसमें कॉस्ट और प्रोडक्शन भी रिड्यूस की जाती है और ऑर्गेनाइजेशन की उन्नति के बारे में भी सोचा जाता है, ठीक है। और ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में तीन पॉइंट है, सर्वाइवल, प्रॉफिट और ग्रोथ। सर्वाइवल का मतलब कम से कम इतना कमाए तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वसूल हो जाए। सेकंड, जो भी इन्वेस्टर ने प्रॉफिट में, जो भी इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट किया है ऑर्गेनाइजेशन में, उसको फेयर रिटर्न दें, सही प्रॉफिट दें। और ग्रोथ, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन की प्रोग्रेस को या डेवलपमेंट को मेज़र किया जा सकता है सिर्फ किससे, कंपेयर करके कि ईयर बाय ईयर कंपेयर करके कि पहले उसकी सेल इतनी थी पिछले साल और इस साल इतनी सेल हो गई, ब्रांचेस बढ़ती जा रही हैं, एम्प्लॉयज़ बढ़ते जा रहे हैं प्रतिवर्ष, ठीक है, इंक्रीमेंट हो रहा है, तो ये इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है, ये फर्स्ट ऑब्जेक्टिव हो गया। नेक्स्ट देखिए सोशल ऑब्जेक्टिव्स। सोशल ऑब्जेक्टिव्स, हमारा जो बिजनेस है वो कहाँ पर सर्वाइव करता है? सोसाइटी में, ठीक है। और जो भी जो इनपुट लगाए जाते हैं, ठीक है, जो भी प्रोडक्शन होता है, तो जो इनपुट लगाए जाते हैं, जैसे कच्चा माल ला रहे हैं, ठीक है, वो भी समाज से लेके आ रहे हैं, और फिर मशीन लेके आ रहे हैं प्रोडक्शन एक्टिविटी के लिए, वो भी कहाँ से लेके आ रहे हैं? समाज से लेके आ रहे हैं। वर्कर जो आ रहे हैं काम करने के लिए, प्रोडक्शन प्रोसेस में हेल्प कर रहे हैं, वो भी कहाँ से आ रहे हैं? समाज से। और ये जो बनाने में भी हेल्प कौन कर रहा है? समाज हेल्प कर रहा है। और फिर उसके बाद बनने के बाद जो आउटपुट रहता है वो किसको प्रोवाइड किया जाता है? सोसाइटी को ही प्रोवाइड किया जाता है, बेचा जाता है, ठीक है। तो जब हम इनपुट भी, जो प्रोडक्शन प्रोसेस जो कर रहे हैं, इनपुट भी हम किससे, सोसाइटी से लेके आ रहे हैं, और आउटपुट भी हम किसको बेच रहे हैं, दे रहे हैं, सोसाइटी को दे रहे हैं, तो हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है किसके प्रति? समाज के प्रति, ठीक है। पर म, समाज के प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो इसका मतलब ये नहीं कि गुड्स उनको फ्री में बांटते जाएंगे, ठीक है। यहाँ सोशल ऑब्जेक्टिव से मतलब ये समाज के प्रति जिम्मेदारी से सम, मतलब ये है कि जो समाज कि हम सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं और समाज को ही बेच रहे हैं, तो उनके बेटरमेंट के बारे में सोचना, उनको अच्छी क्वालिटी के गुड्स प्रोवाइड करना, सही दामों पे प्रोवाइड करना, जो वर्किंग कंडीशन, जो मतलब जो भी टेक्निक यूज़ कर रहे हैं प्रोडक्शन की, वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होनी चाहिए, ठीक है।
तो सबसे पहले ये सोशल ऑब्जेक्टिव्स आपको आ गया समझ में। इसमें देखिए जैसे पॉइंट्स दिए क्या क्या इंक्लूड होता है। Social use friendly method of production, जो भी मेथड ऑफ प्रोडक्शन यूज़ कर रहे हैं वो क्या होनी चाहिए, फ्रेंडली, एनवायरनमेंट फ्रेंडली होनी चाहिए। और हमें वो सारे काम करने चाहिए जिससे कम-, कम्युनिटी यानी समाज का इम्प्रूवमेंट हो। जैसे फैसिलिटी प्रोवाइड करें जहाँ जहाँ स्कूल नहीं है, ठीक है, कुछ ए-, अ, कुछ अविकसित एरिया जहाँ पर स्कूल नहीं है वहाँ स्कूल बनवाएँ। अगर आप अ, जैसे बड़ी-बड़ी कंपनियाँ रहती हैं उनके पास इतना पैसा है कि वो सोशल वेलफेयर एक्टिविटी कर सकती है, तो स्कूल बनाएं, कॉलेजेस बनाएं, हॉस्पिटल बनाएं। फिर जो सप्लाई करे अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट सही दामों पर स-, समाज में, और फाइनेंशियली सपोर्ट भी करें जो वीक, जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उन लोगों को, और रोज़गार के अवसर भी प्रदान करें, ख़ास तौर से किनको, जो समाज के कमज़ोर वर्ग के लोग हैं। ठीक है, I think समझ में आ गया होगा आपको सोशल ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट देखिए पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स। पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स का मतलब रहता है ये सीधे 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 किससे मतलब रह-, किससे रिलेटेड रहता है, एम्प्लॉयज़ से, जो ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं कर्मचारी, उनसे संबंधित रहता है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर कितनी भी अच्छी प्लानिंग कर लेगी, कितना भी, अ, अच्छे रिसोर्सेज इकट्ठा कर ले, ठीक है, अच्छी मशीन ले आए, ले आए, लेकिन प्रोडक्शन प्रोसेस कौन करता है, जो, अ, एम्प्लॉयज़ करते हैं, ठीक है, और, अ, इनकी हेल्प से ही प्रोडक्शन होता है, तो उनके, अ, इनकी हेल्प से ही प्रोडक्शन होता है और ऑर्गेनाइजेशन अपना ऑब्जेक्टिव अचीव कर पाती है। तो इनके बगैर ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं कर सकती, तो ये ज़रूरी है इनके भी हितों का ध्यान रखा जाए, ठीक है, क्योंकि ये जो एम्प्लॉयज़ जो आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, उनके अपने अपने, अ, उनके अलग-अलग, अ, ऑब्जेक्टिव्स के साथ आते हैं। किसी का उद्देश्य रहता है प्रॉफिट कमा, वो कि-, किसी का उद्देश्य रहता है सैलरी अर्न करना ज़्यादा से ज़्यादा, किसी का प्रमोशन रहता है, ठीक है, तो, अ, सबके अलग-अलग उद्देश्य रहते हैं, लेकिन वो सब मिलकर एफर्ट्स करते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए, ठीक है। और अगर वो सब मिलकर अपना ऑब्जेक्ट को साइड में रख के ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अच-, एक सिंगल गोल्स को अचीव करने में हेल्प कर रहे हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन का की भी जिम्मेदारी बनती है कि, अ, जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनके भी हितों का ध्यान रखना, ठीक है। और अगर उनके ऑब्जेक्टिव्स का ध्यान रखेंगे तो तभी वो हन-, अपना हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे और वो ज़्यादा से ज़्यादा योगदान देंगे प्र-, अ, अपने काम में, जिसके कारण ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएगा एफिशिएंटली और इफेक्टिवली, यानी रिसो-, कम से कम लागत पे ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ करके और समय के अंदर, ठीक है।
जैसे कि एम्प्लॉयज़ का एम्प्लॉयज़ को क्या है, फाइनेंशियल नीड्स, ठीक है, उसको पैसे की ज़रूरत रहती है तो उसको सही जो भी, जो अगर अच्छा काम कर रहा है, जो ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है तो उसको अच्छी सैलरी देना, उसको फैसिलिटी प्रोवाइड करना, एंड जैसे घर मतलब ये अलाउंसेस वगैरह दिए जाते हैं, ठीक है। और कई जो कंपनियां रहती हैं उनके खुद के हाउसेस रहते हैं, घर रहते हैं, कॉलोनीज़ रहती है, उसमें उनको अलॉट करना रूम वगैरह, ठीक है। और कई जो ऑर्गेनाइजेशन रहते हैं उनके खुद के स्कूल रहते हैं, तो उन जो भी ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित जो एम्प्लॉयज़ रहते हैं उनको या तो कम फ़ीस लगती है उनके बच्चों की या फ्री भी रहती है। तो ये सब एक मतलब ये फैसिलिटी प्रोवाइड करना पर्क्स के रूप में। सोशल नीड्स, सोशल नीड्स मतलब कुछ एम्प्लॉयज़ जो रहते हैं वो सिर्फ सैलरी के लिए ही नहीं आते हैं, बल्कि उनको एक अच्छी पहचान देना। अगर जैसे वो अच्छा काम करते हैं, ठीक है, तो उनका सब जैसे मीटिंग में अपने अच्छे व्यूज़ दे रहे हैं और जिससे ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट मतलब यानी ऑर्गेनाइजेशन का भला हो रहा है, तो उनको सबके बीच में तारीफ़ करना, ठीक है, और उन्हें मतलब उनके कारण बहुत हमारी ऑर्गेनाइजेशन का डेवलपमेंट हुआ। तो कोई भी अगर उस हमारी ऑर्गेनाइजेशन संबंधित अगर कोई मैगज़ीन छपती है तो आ, उनकी फ़ोटो देना, जिससे कि उनको, इसको बोलते हैं पीयर रिकॉग्नाइजेशन, उनको आ, मतलब उन, उनका स्टेटस बढ़ाना, उनको पहचान देना, जिससे कि वो उनको लगे कि उनका रिस्पेक्ट किया जाता है, इसको सोशल नीड्स कहते हैं, ठीक है। Higher level needs, higher level needs में क्या हुआ, जो भी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज़ काम करते हैं तो जैसे लोअर लेवल, जब वो जब स्टार्टिंग में आए थे तो वो क्या हुआ, लोअर लेवल में थे, ठीक है, पर उनने काम बहुत अच्छा किया, तो जिसके कारण जब वो अच्छा काम करते हैं और लगातार ऑर्गेनाइजेशन डेवलप डेवलप होती है तो ऐसी कंडीशन में उनका भी डेवलपमेंट होना चाहिए। तो उनको मिडिल मतलब उनका प्रमोशन करें, ठीक है, उनको समय समय पर ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाए ताकि उनका भी डेवलपमेंट हो सके। In the absence of personal objective, individual may have may have less interest in work. अगर हम ये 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 जो लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना और ये पेपर में ज़रूर लिखना कि अगर पर्सनल ऑब्जेक्ट को ध्यान में नहीं रखेगा ऑर्गेनाइ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, या मैनेजमेंट, ठीक है, ऐसी कंडीशन में इंडिविजुअल यानी एम्प्लॉयज़ जो है कभी भी काम में इंटरेस्ट नहीं लेंगे और ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव टाइम पे पूरा नहीं होगा, ठीक है, और कम से कम लागत में, यानी एफिशिएंटली और इफेक्टिवली। क्लियर है? Thank you.